चलो रोमन रेंस से शुरू करते हैं। पहले बहुत सारे डाउट्स आपके मैं इस वीडियो में अभी क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले तो अभी रोमन रेंस हार गए हैं टाइटल, तो उनका फ्यूचर क्या है, अब WWE की स्टोरी लाइन में क्या करने वाली है। तो सबसे पहली बात तो कोडी रोड्स और रोमन रेंस का रीमैच होने का चांस बहुत ही ज्यादा कम है और उसके पीछे बहुत सिंपल सा रीजन है। अगर WWE फॉलो करते हुए थोड़ा टाइम हो गया तो आपको पता है कि अब कोडी रोड्स को वो एक चैंपियन की तरह आगे लेके जाने वाले हैं। तो अगर रोमन रेंस और कोडी रोड्स का दोबारा से मैच करवा दिया तो फिर फिर से धर्म संकट हो जाएगा, भाई कोडी तो अभी जीता है और रोमन रेंस वो हारा और फिर हारने के लिए आएगा क्या? और ये WWE कर देती है कभी सुपरस्टार्स के साथ, लेकिन तब करती है जब वो उनके फ्यूचर में इन्वेस्ट नहीं करती। उनको लगता है ये बंदा तो वैसे ही रिटायर होने वाला है। जैसे जॉन सीना को WWE ने छत्तीस सौ बार हरवाया था रोमन रेंस से, नो मर्सी वाले शो में भी हरवाया था, उसके बाद लाइव इवेंट में बार बार जा जाके वो हार रहे थे क्योंकि John Cena passing the torch कर रहे थे। अब रोमन रेंस के केस में तो वैसा है नहीं, तो इसका मतलब रीमैच होने का ऐसा चांस अभी तो फिलहाल कुछ भी नहीं है कि रोमन रेंस वापस आएंगे सीधा बोलेंगे मुझे टाइटल चाहिए। तो उस चीज से WWE उनको थोड़ा सा अलग रखने वाली है। और दूसरी चीज, रोमन रेंस बिग डॉग बन के वापस आ जाएंगे क्या, उनका बेबी फेस टर्न होगा? अब देखो इसके होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा कम है। ये चीज बोलने मेरे को थोड़ा सा डाउट होता, लेकिन रोमन रेंस ने जो अपनी वीडियो शेयर करी Twitter और Instagram पे, सारी चीजें आपको मैं चैनल बताता रहता हूं, तो उसके बाद से तो क्लियर ही हो गया कि रोमन रेंस का वो जो एटीट्यूड है वो चेंज नहीं हो रहा। और वो एटीट्यूड अगर चेंज नहीं हो रहा तो ट्राइबल चीफ वाला एटीट्यूड है। अब ट्राइबल चीफ के पास भले ही चैंपियनशिप तो नहीं है, लेकिन वो एटीट्यूड वैसी कैरी करेंगे, तो उसका मतलब सिंपल है, यहां से उनका बेबी फेस टर्न भी नहीं हो रहा है। और अगर मेरे पास ये रोमन रेंस की वीडियो ना होती देखने के लिए अब तक जो उन्होंने खुद शेयर कर दी, तो मैं ये कहता कि क्योंकि रोमन रेंस ने खुद अपने अलग-अलग इंटरव्यूज में बोला है कि जब वो ट्राइबल चीफ वाले कैरेक्टर में तो वो ज्यादा खुद को फील कर पाते हैं कि हाँ ये हूं मैं, ये मेरी पर्सनैलिटी है जो मुझे हमेशा से दिखानी थी। तो वो एक हील में अपने आप को ज्यादा अच्छी तरीके से देखते हैं अगर उसे कंपेयर करें बेबी फेस के। हाँ आगे जाके रोमन रेंस का बेबी फेस टर्न जरूर होगा, लेकिन अभी जैसे स्टोरी लाइन की टाइमलाइन दिख रही है वो होने के चांसेस भी कम है। और बिग डॉग को भाई मतलब क्यों ही देखना चाहोगे, चलो ठीक है, तब ये लगता है कि रोमन रेंस सौ बंदे भी आ जाएंगे तो उससे लड़ लेगा, लेकिन वो कैरेक्टर उस तरीके से तो देखा जाए अच्छा लगता है, लेकिन जब स्टोरी लाइन या फिर डिलीवर करने की बात आती है तो उसने अभी तक वैसा एग्जीक्यूट किया नहीं है। और लेकिन ये रोमन रेंस है भी अलग, तो अगर वो बेफेस वाला आ भी गया तो पहले जैसा बेकार तो नहीं होगा, लेकिन अभी देख के ऐसा लग नहीं रहा। और तीसरी चीज, ये ब्लड लाइन की स्टोरी का क्या होगा, तो यही है जो रोमन रेंस की स्टोरी है। अभी ये ब्लड लाइन का चैप्टर फिनिश बिल्कुल भी नहीं हुआ है, क्योंकि मैं इतने टाइम से आपको चैनल पे, मतलब एक साल तो हो ही गया होगा बताते हुए, उससे भी ज्यादा क्लैश एट द कैसल जब से सोलो सिकोवा आए थे, कि सोलो सिकोवा और रोमन रेंस की एक बहुत ही जबरदस्त हाई वोल्टेज फ्यूड WWE करेगी। और वो हाई वोल्टेज फ्यूड के लिए पहले तो यार सोलो सिकोवा को थोड़ा तमीज से बना दो, तुम दिखा दो, क्योंकि जिस तरीके से WWE सोलो सिकोवा को दिखा रही है अब, मतलब जैसे वो मेन रोस्टर में आए थे, जब से कोडी रोड्स से वो हारे wrestlemania 39 से पहले वाली रॉ में, तब से तो भाई कोडी रोड्स का पता नहीं क्या ही कर दिया उन्होंने। तो सॉरी सोलो सिकोआ का क्या ही कर दिया उन्होंने। तो पहले इनको सोलो सिकोआ को बिल्ड करना पड़ेगा अच्छे से, और जब बिल्ड कर देंगे तो एक हाई वोल्टेज रोमन रेंस और सोलो सिकोआ की फ्यूड होगी, और ये तब होगी जब ब्लड लाइन जो है टूटेगी, बिखरेगी। ये ब्लड लाइन टूट, टूटती बिखरती नहीं है कभी भी, जिमी उसो भले अलग चले जाए लेकिन फिर दोबारा से पता नहीं कैसे भी करके आ जाते हैं। तो अभी ब्लड लाइन वाला चैप्टर होगा, और एंड गेम इस ब्लड लाइन का क्या हो, मतलब एंड गेम शायद ब्लड लाइन का ना हो, लेकिन एंड गेम रोमन रेंस का की एक स्टोरी है और वह है रॉक के साथ। तो रोमन रेंस और रॉक यही तो ओरिजिनल प्लान था। तो आप मैं कह सकता हूँ मेरी बोल्ड प्रिडिक्शन है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि wrestlemania 41 में ये वाला मैच हो रहा है, क्योंकि रॉक का जो शेड्यूल है वो अपने आप को इतना अवेलेबल रख नहीं पाते, और अब वो टीकेओ वाले बोर्ड के मेंबर हो चुके हैं तो वो थोड़ा सा अपने आप को फ्री रखते हैं WWE के शेड्यूल के हिसाब से। तो ये एक परफेक्ट मैच है, और रॉक भी थोड़ी चाहेंगे भाई कोई चौवन पचपन साल में जाके उनको अपना रोमन रेंस के साथ सिंगल्स मैच करने को मिले, वो चाहेंगे जितना जल्दी हो सके उतना करते हैं, क्योंकि WWE गलती पहले कर चुकी है, पहले उन सुपरस्टार्स लेजेंड्स का मैच करवाते नहीं और तब करवाते जब बहुत देर हो जाती है, उसके बाद वो क्या बॉच मेनिया शुरू होता है आपको पता है। तो इससे पहले कि रॉक उस सिचुएशन पर पहुंचे, जो कि अभी तो भाई बहुत इंप्रेसिव लग रहे हैं wrestlemania 40 में जो उन्होंने किया, तो ये स्टोरी लाइन के साथ WWE जाएगी। तो अगर हम ये मान के चल रहे हैं कि wrestlemania 41 में रोमन रेंस और रॉक का मैच हो रहा है, तो फिर यहां से उस तरफ WWE बढ़ना शुरू कर देगी जब रोमन रेंस वापस आएंगे। और मुझे नहीं लग रहा रोमन रेंस का ब्रेक कोई बहुत लंबा होने वाला है। मतलब पहले ऐसा लग रहा था कि भाई बंदा शायद 4-5 महीने उससे ज्यादा के ब्रेक पर है, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है यहाँ से देख के, क्योंकि अगर ऐसा करना होता WWE को तो वो रोमन रेंस सोशल मीडिया पे कोई अपडेट नहीं देते, सीधा धमाके से रिटर्न कर देते। तो वैसे होगा तो भी धमाके के साथ, मुझे लगता है अब WWE भाई अनाउंस मत कर देना तो वरना मजा नहीं आएगा उनके सरप्राइज रिटर्न को देखने का। तभी तो रॉ स्मैकडाउन में शो को ट्यून करने में हमेशा रहेगा कि यार आज रोमन तो नहीं आ जाएगा, तो वो लाइव देखने का फिर अलग ही एक्सपीरियंस होता है। तो ये रोमन रेंस की ऐसे कुछ स्टोरी लाइन चलेगी पूरी, जितनी क्लैरिटी इसके ऊपर मैं भी आपको दे सकता हूँ, मैंने पूरी देने की कोशिश करी है। अब इससे पहले कि Dean Ambrose के ऊपर हम आए, जॉन मॉक्सली के ऊपर आए, मुझे आप बताओ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है कि ये जो wrestlemania 40 हमने देखी है, क्या एक greatest WrestleMania of all time है? अगर मैं इसके ऊपर अपना ओपिनियन दूं तो भाई मैंने जितनी wrestlemania जिंदा होश होश अपना संभालने के बाद देखी है, होश होश संभालने के बाद देखी है, मेरे को ये सबसे बढ़िया wrestlemania लगी है। ये नहीं कि बहुत अच्छी मैंने कोई रेसलिंग देख ली, मुझे लगता है एक परफेक्ट बैलेंस WWE ने दिखाया है और मस्त तरीके से WWE ने पूरे अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट किया। और इसके लिए ट्रिपल एच की तारीफ है भाई, क्योंकि उनकी उनको पहली wrestlemania मिली अपनी I guess, जो पूरे कंट्रोल में थी उनकी, और उन्होंने उसको अच्छे से डिलीवर भी किया। लेकिन ट्रिपल एच से ज्यादा एक इसको पॉडकास्ट में और अच्छे से बात करेंगे हम, रॉक और ट्रिपल एच की जो जोड़ी है ना, ये कुछ क्योंकि ट्रिपल एच हमेशा रेसलिंग वाइज अच्छा डिसीजन लेते हैं, लेकिन बिजनेस वाइज जो रॉक का दिमाग इसमें लग रहा है, वो अतरंगी चीजें जो ऐड हो रही है, जो विंस का खुरापाती दिमाग है, वो काम कर रहा है यहाँ पे, वो रॉक के पास है, तो इनका परफेक्ट बैलेंस है। मेरी नज़र में तो हाँ भाई मैं बोलूँगा greatest wrestlemania है ये। सबसे ज़्यादा अगर मैं wrestlemania उठा के देख लूँ तो लाइव भी देखा तो इसलिए अलग एक्सपीरियंस होता है, और तो मेरे हिसाब से तो ये है greatest wrestlemania. बाकी आप बताओ, क्योंकि एंड ऑफ एन एरा ये सारी चीज़ें भी आती हैं इसमें, जो Undertaker, Shawn Michaels, Undertaker, Triple H वाला सब हुआ था, उसको भी ध्यान में रख के बोलना कि आपके हिसाब से है ये greatest WrestleMania of all time. अब बात करते हैं चलो हम Dean Ambrose के बारे में। तो अभी आज सुबह वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे AEW के अंदर बहुत तगड़े वाले पंगे हो गए हैं। पंगे ये हुए हैं कि उन्होंने सीएम पंक की वो पुरानी वाली फुटेज चलाई, पूरा ऐसे बिल्ड करके कि भाई ये कर देंगे वो कर देंगे, और एंड में जाके कुछ नहीं हुआ। एंड में जाके AEW की खुद बेइज्जती हो गई है। ऐसी बेइज्जती हो गई कि डब्ल्यू डब्ल्यू सॉरी AEW के अंदर जो भी रेसलर्स हैं उनका काफी एनवायरनमेंट भी नेगेटिव हो गया कि भाई ये क्या हमको बैकलैश मिल रहा है, तो हम, हम, हमारी क्या गलती है, CM Punk Tony Khan Young Bucks से कर रहे थे, इसमें हम, हम, हमको काहे को लपेट दिया। और ये होता है अगर कंपनी के अंदर कुछ भूचाल आ रहा है तो उससे सारे सुपरस्टार्स इफेक्ट होते हैं। अब यहां से बातें ये शुरू हो गई हैं कि भाई जो Dean Ambrose है, जो जॉन मॉक्सली है, अब वो WWE कंपनी में आ जाए। अब आपको याद होगा आज से I think छह सात महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया था Dean Ambrose के WWE के रिटर्न के बारे में, और मैंने आपको पूरी क्लैरिटी के साथ वहां पर चीजें बताई थी कि जो Dean Ambrose है उनका कॉन्ट्रैक्ट 2027 तक है AEW कंपनी के साथ। अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि 2027 तक तो वो AEW कंपनी से नहीं जाने वाले। लेकिन क्या इस बात में पूरी रियलिटी है, क्या बात पूरी तरीके से सच है? क्योंकि अगर हम सीएम पंक का केस उठा के देखें तो ये बवाल होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट गया तेल लेने, वो कॉन्ट्रैक्ट ही छोड़ छाड़ के सब कुछ उनका पीछे सब कुछ टर्मिनेट हुआ। उसके बाद सीएम पंक ने जो अपना अपनी गाड़ी है उसको उसको पार्क कर दिया WWE के खाने में, मतलब AEW से उठ के वो WWE में आ गए। तो सिचुएशन अभी जो AEW कंपनी के लिए वो बिल्कुल भी सही नहीं है। और अगर मैं आपको ये बताऊं कि Dean Ambrose ने बोला क्या WWE में रिटर्न करने के लिए, तो वे सिंपली ये बोलते हैं कि देखो पैसे वैसे के चक्कर में हो सकता है मैं चले भी जाऊं, लेकिन उन्होंने साथ में यही बोला कि WWE में शायद वो ना जाएं, बट उनके बच्चे होंगे तो उनके पैसे वैसे भरने के लिए फिर वो WWE कंपनी में चले जाएं। वैसे उन्होंने बहुत सारी नेगेटिव बातें भी बोली है, लेकिन इस चीज का कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। क्यों? क्योंकि सीएम पंक ने क्या क्या बोला, अगर मैं आपको वो उठा उठा के बताने लगा तो फिर आप बोलोगे ये बंदा आज टिक कैसा है, कितना बड़ा हिपोक्रेट है। लेकिन ये बिजनेस ऐसा भाई, ये लोग होते हैं इस तरीके के, कुछ भी बोल देते हैं, उसके बाद अपनी बातों के ऊपर कोई भी नहीं रहता। और मतलब एट द एंड अगर फैंस को मजा आ रहा है देखे तो भाई हमें फर्क नहीं पड़ा, तुम अपनी बातों पे खरे उतरो या फिर नहीं, तुम तो वो करो जो कि हमको देखने में मजा और मजा आएगा जब Dean Ambrose WWE company में आ जाएंगे। एंड एक ये सिर्फ एक कांड नहीं हुआ, एक कांड और हुआ जो Dean Ambrose के लिए डोर्स ओपन करता है WWE के लिए। Will Ospreay ने अपने वो जो रेने यंग है वहां पर इंटरव्यू है जैसे WWE के अंदर पहले थी, तो उन्होंने ट्रिपल एच के बारे में ये बोला कि ट्रिपल एच ने क्योंकि बोला था अगर कोई बंदे को मेहनत मेहनत नहीं करनी तो ठीक है वो हमारी कंपनी में ना आए। अब Will Ospreay ने ये बोल दिया जो कि बहुत डर्टी वे में बोला कि हाँ ट्रिपल एच ने मेहनत की, ग्राइंड किया है स्टेफनी मैकमैहन को, जो कि उनकी बॉस है, मतलब विंस मैकमैहन बॉस, उनकी डॉटर स्टेफनी मैकमैहन, तो उन्होंने ट्रिपल एच के ऊपर ऐसे बोल दिया। और रेने यंग का जो थोड़ा जो चेहरा उस समय दिख रहा था ना कि ये मुझे कहाँ डाल दिया इन्होंने, मैं क्यों हूँ या, अरे बताना भूल गया कि रेने यंग जो है Dean Ambrose की वाइफ है, जो पता ही होगा वैसे तो। तो और रेने यंग वो सुपरस्टार हैं जो Dean Ambrose के WWE से जाने के बाद भी WWE कंपनी में थी। और रेने यंग ने खुद ये बताया था कि जब Dean Ambrose NJPW में चले गए थे या फिर उनको कोई स्पॉट होता है, क्योंकि भाई रेसलिंग वर्ल्ड से तो पूरे तो कनेक्टेड रहते हैं, तो ट्रिपल एच मुझसे साइड में आके पूछते थे यार Dean Ambrose सही है, सब कुछ सही है, उसका कोई प्रॉब्लम मेरी जरूरत तो नहीं किस तरीके से। जबकि Dean Ambrose सब WWE में भी नहीं थे, वो जा चुके थे कंपनी छोड़ के। तो एक सॉफ्ट कॉर्नर बहुत बड़ा है रेने यंग का। और आपको बताइए, ये वैसे पता नहीं लॉजिकल है या बोलना, लेकिन है यार, मतलब Dean Ambrose की बीवी है रेने यंग, और रेने यंग के सामने ऐसी बात बोली जो रेने यंग को पसंद नहीं आई, उनके चेहरे ही बता रहे थे। तो बीवी का इन्फ्लुएंस तो होता ही है अपने पति के ऊपर, ये बात तो कोई डिनाई कर नहीं सकता जिसकी बीवी है या मतलब पता है आपको ये रिलेशनशिप वाला जो सीन है कुछ ऐसे ही चलता है। तो ये इन्फ्लुएंस भी काम आता है इसके ऊपर, फिर आगे जाके पैसे भी काम आते हैं। और सबसे बड़ा रीजन Dean Ambrose का WWE कंपनी छोड़ने का क्या था, यही तो था, उनको WWE में फ्रीडम नहीं मिल रही। और आज के टाइम में वही चीज WWE से ज्यादा कोई दे भी नहीं रहा। मतलब AEW वाले फ्रीडम दे रहे हैं, लेकिन वो कैसी फ्रीडम दे रहे हैं, ऐसी फ्रीडम की बंदा को जाके कुछ भी हरकतें बोल दे रहा है, उस फ्रीडम का क्या है। लेकिन एक जितनी लेवल पे देनी चाहिए जो बंदा, मतलब विंस के विंस के टाइम में तो बिल्कुल ऐसे विंस मैकमैहन चलाते थे, बिल्कुल अच्छा ये जैसे कठपुतली की तरह नचाता ना, अब वो WWE में ऐसा सिस्टम है नहीं, तो इससे बेटर टाइम तो कोई है ही नहीं Dean Ambrose के आने के लिए। और 2027 तक AEW कंपनी टिकने भी वाली है, अब ये भी एक सवाल खड़ा हो गया। तो अगर कुछ बहुत ही रश में जाके सिचुएशन हो रही है, बढ़ रही है आगे, तो इसमें बहुत कोई हैरानी वाली बात नहीं है कि Dean Ambrose जो है WWE कंपनी में दोबारा से वापस आ जाए। और कौन सा ऐसा सुपरस्टार है जो WWE कंपनी में नहीं आना चाहता, और यहाँ पे तो कोई बात ही नहीं है भाई। Dean Ambrose जिस दिन आके बोलेंगे भाई चलो आ जाओ हमारी कंपनी, मतलब Dean Ambrose के सामने जिस दिन आके बोला जाएगा कि भाई चलो हम तुम्हें बुला रहे हैं, Dean Ambrose खुद जाएंगे WWE के पास, कोई कोई बात ही नहीं होने वाली, सीधा कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ, लो भाई आज Dean Ambrose आ गया और जो शील्ड है वो बन गई। तो ये AEW की सिचुएशन जो बुरी हुई है, इसने डोर्स और ओपन कर दिए Dean Ambrose के WWE कंपनी में आने के लिए। अब इसका मतलब ये नहीं कि कोई कल ही Dean Ambrose आ रहे हैं, लेकिन अभी सिचुएशन देखते हैं आने वाले एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पांच छह महीने में कैसे जाती है AEW, किस डायरेक्शन में जा रही है, उस हिसाब से Dean Ambrose का एक डिसीजन आ सकता है। और वो डिसीजन अगर पॉजिटिव वे में है तो फिर WWE में दोबारा से हैं Dean Ambrose, और आपको जो शील्ड है Roman Reigns, Seth Rollins, Dean Ambrose फिर से दोबारा से देखने को मिल जाएंगे, जो कि कितने ज़्यादा फैंस WWE देखने वाले फैंस का ड्रीम है, क्योंकि वो शील्ड वाला तो एक अलग ही एरा था जिसको हमने बहुत एंजॉय किया। बाकी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को SUBSCRIBE कर दो अगर नए बंदा है, क्योंकि ऐसा कंटेंट इस चैनल पर आता रहता है। और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।